Friends welcome to my channel I am Om आज मैं आपको एक hindi story सुनाऊँगा। पाप का फल। एक महात्मा जी गाँव के पास जंगल में रहते थे। उनका उनके साथ उनका एक चेला रामनाथ भी रहता था। महात्मा जी ने अपनी कुटिया के आसपास खूब पेड़ पौधे लगा रखे थे। अमरूद, अनार, जामुन, केले, आम और सेब के पेड़ थे। वे गेहूँ, चावल की खेती भी करते थे। रामनाथ ही खेती बाड़ी और फलों के बाग की देखरेख करता था। गाँव के लोग महात्मा जी का बहुत आदर करते थे। महात्मा जी भी उन्हें अच्छी अच्छी बातें बताते थे। एक साल ऐसा हुआ कि वर्षा ही नहीं हुई। किसानों की फ़सल चौपट हो गई। उनके घरों में कुछ खाने को नहीं बचा। बेचारे सहायता के लिए महात्मा जी के पास पहुँचे। उनका दुखड़ा सुनकर महात्मा जी ने कहा, तुम लोग चिंता मत करो, हमारे खेतों पर प्रभु की कृपा है। इसकी फ़सल कभी खत्म नहीं होती। तुम लोग रोज यहाँ से गेहूँ की बालियाँ काट कर ले जाना। दूसरे दिन पौधों पर नई बालियाँ आ जाएँगी। किसानों को तो जैसे नया जीवन मिल गया। अब रोज उन्हें भरपेट खाने को मिल जाता था। महात्मा जी के, महात्मा जी साल के छह महीने हिमालय पर बिताते थे। उनका वहाँ जाने का समय हो गया था। उन्होंने रामनाथ को एक कलश दिखाते हुए कहा, इसमें अमृत जल है। रोज रात को तुम इस जल के छींटे खेतों पर डाल दिया करना। इससे फ़सल हमेशा लहलहाती रहेगी। अनाज की कमी से बाज़ार में अनाज के दाम बहुत बढ़ गए हैं, बढ़, बहुत बढ़ गए थे। महात्मा जी के जाने के बाद रामनाथ ने सोचा, क्यों न मैं सारी फ़सल गाँव वालों को देने बजाय बाज़ार में बेच दूँ? खूब धन कमाकर अपने गाँव चला जाऊँगा और सारी उम्र ऐश से रहूँगा। उसके मन में पाप जाग चुका था। उसने रात को खेत में पानी छिड़का और सो गया। सुबह हो हल्ला सुनकर उसकी नींद खुली। बाहर जाकर देखा तो हैरान रह गया। सारे खेत सूख चुके थे। तभी लोगों के फुसफुसाहट सुनाई, महात्मा जी आ गए, महात्मा जी आ गए। महात्मा जी ने सबको बैठने को कहा और बोले, रामनाथ, अभी तो तुमने पाप की बात सोची ही तो इतना बुरा असर हुआ। मेरे पाँव अपने आप अपने आप अपनी कुटिया की ओर मुड़ मुड़ लिए, मुड़ गए। हिमालय जाने से ज़्यादा ज़रूरी है भूखों को पेट भरना। यह कहकर वे ध्यान में बैठ गए। रामनाथ को भी अपनी गलती का एहसास हुआ। वह भी भगवान से रो रो कर क्षमा मांगने लगा। दूसरे दिन गाँव वालों ने देखा कि महात्मा जी के खेत फिर से लहलहा उठे थे। आई होप मैंने आपको जो story सुनाया आपको अच्छा लगा होगा। तो मेरे चैनल को लाइक, subscribe और शेयर कर देना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना। Thank you, bye.